मेरे बच्चे छोटे छोटे हैं, उनका क्या होगा? बस यही टेंशन में रहता हूँ।
अरे अरे सब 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 ठीक होगा। आप रोए
सारा कुछ डूब गया, खत्म हो गया। फिर भी हिम्मत नहीं हार रहा, फिर भी चला रहा हूँ। सर्कल चले मेरा, बाकी कोई अपना नहीं है। भाई बहन कोई किसी का नहीं होता, कोई किसी का साथ।
आप रोए मत रोए मत आप रोए मत। सब ठीक।
बहुत शौक से शादी की थी, अच्छे सिस्टम से, अच्छा खासा बिज़नेस था मेरा, सब कुछ था।
लोग जो सफ़ेद पोश इंसान हम इन्हें कह सकते हैं, जो कभी किसी को मांग भी नहीं सकते हैं और अपनी जो है गर्दन ऊँची करके जो है मेहनत और मुशक्क़त करके अपना घर चलाते हैं। लेकिन जब मजबूर इंसान
कभी ऐसा हुआ क्योंकि मैं खुद इधर से देने वाला इंसान था, मगर ऐसे हालात ने मुझे मजबूर कर दिया कि आज मेरे लिए दस रुपये दस लाख के बराबर है। मैं बोलता हूँ कहाँ से आए, कहीं से आए। सो मेरे को रात को डेढ़ बजे यहाँ से रेफर डोडा के लिए किया गया, जिसमें मेरे को मतलब लैटरिन पेशाब तक मेरे को बीच में हो गया था। कब क्या हो जाए किधर कोई पता नहीं। वाइफ को भी यही टेंशन रहती है कि गया है पता नहीं कहाँ क्या होगा, आएगा नहीं आएगा, क्योंकि कुछ अजीब सी जिंदगी कुछ मशक्कतों से गिर गई है ऐसे ना एकदम, जैसे कांटों के बिस्तर के ऊपर चलना है, कांटों के ऊपर चलना है, नंगे पाँव चल रहा हूँ, बस ऐसा लग रहा है मुझे।
किसी भी तरीके से आप हेल्प कर सकते हो, फाइनेंशियली, इमोशनली, जिस तरीके से आप कर सकते हो। तो हाथ जोड़ के सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़।
तो इसलिए मैं फिर एक बार सबसे ये हाथ जोड़ के मतलब सबसे ये करता हूँ निवेदन कि इनकी जैसे हो सके वैसे इनकी मदद कीजिए।
सामने आएँगे और ये इनके जितनी भी फाइल्स वगैरह हैं ये मेरे हाथ में है, ये देख सकते हैं आप, ये सब इनकी फाइल्स है। और अस्सलाम वालेकुम, आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं the Chenab Times. मैं हूँ आपके साथ अबरार भट्ट। इस वक्त भदरवा में मौजूद हूँ, हवेली मोहल्ला में, फायर सर्विस के बिल्कुल अपोजिट में इनका घर है। मेरे साथ पवन जी है, Pawan Sharma जी। और Pawan Sharma जी बहुत ही परेशान है, दुखी है, बुरे हालातों में गुजर रहे हैं और इन्हें आपकी ज़रूरत है आज। और हमें उम्मीद है आप बढ़ चढ़ के आगे आएँगे और इनकी मदद करेंगे। इनकी स्टोरी आपको ज़रूर सुनाएँगे। इनकी जो किडनीज है वो दोनों ख़राब हो चुकी है, डायलिसिस कराना पड़ता है और वो हार्ड वर्क कर रहे हैं। बहुत ही मेहनत और मुशक्क़त की है इन्होंने लाइफ में, बहुत सारे काम किए हैं, शॉप भी इन्होंने की है सरी बाज़ार के अंदर। उसके बाद आज भी ये हिम्मत नहीं हार रहे हैं। इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होने के बाद भी इन्होंने एक इलेक्ट्रिक ऑटो लिया और तब भी जो है अपना गुजारा चला रहे हैं उस पर। लेकिन आज मजबूर हुआ इन बीमारियों की वजह से, इस कंडीशन की वजह से आपके सामने आने पे बहुत मजबूर हुए, क्योंकि डायलिसिस कराना पड़ता है हर तीसरे दिन, शायद
हफ्ते में तीन दफा डायलिसिस कराना पड़ता मुझे जाकर डोडा में।
हफ्ते में तीन दिन। फिलहाल इन्हीं से जानेंगे पूरी स्टोरी क्या है और मकामी लोग भी हैं जिन्होंने हमें अप्रोच किया, यहाँ पे बुलाया, और इनसे भी जानेंगे। जानना चाहूँगा पवन जी, आप बताएँ, लोगों को बताएँ क्या कुछ इशू आ रहा है, क्यों परेशान है आप, क्या कहना चाहेंगे?
परेशानी है सर, अपनी ज़िंदगी से भी परेशान है, रिस्पांसिबिलिटी बहुत है सर के ऊपर।
सोचता हूँ दिन रात कि यार कुछ हो गया तो कल को क्या होगा, क्योंकि मैंने ऐसा कभी सोचा ही नहीं लाइफ में कि ऐसा मेरे साथ होगा। मगर ऊपर वाले ने पता नहीं क्या सोचा मेरे लिए, जो इस कंडीशन में मैं गुजर रहा हूँ कि हर डायलिसिस पे मेरे को कानों की आवाज़ भी कम हो रही है और आंखों से दिखता भी बहुत कम है। दिन को थोड़ा बहुत दिखाई देता, रात को तो कुछ नहीं दिखाई देता मेरे को। फिर भी उसके बावजूद भी काम करना पड़ रहा है, क्योंकि हेल्प कोई कहीं से मुझे नहीं मिली आज तक, ना तो मैंने कभी मांगी।
हम्म।
ठीक है, अब ज़रूरत पड़ी है तो ये अपने भाई हैं, इन्होंने बोला चलो हम कुछ करेंगे आपके लिए हेल्प, तो मैं भी एग्री हो गया कि चलो अगर कुछ होता है तो ठीक है, नहीं तो ऐसे मुझे डायलिसिस के दिन भी सुबह यहाँ से निकलता हूँ, वहाँ से आने के बाद फिर ऑटो चलाता हूँ, नौ बजे तक रात को ऑटो चलाता हूँ मार्केट में। क्या करूँ, नहीं चलाऊँगा तो खर्चा कहाँ से निकालूंगा अपने बच्चे कहाँ से पालूंगा, बच्चों का खर्चा है, वाइफ है, छोटे छोटे बच्चे, डेढ़ साल की लड़की है, चार साल का लड़का है। बस यही सोचता रहता हूँ मुझे कुछ हो जाएगा इनका क्या होगा पीछे, क्योंकि मैंने ऐसा कभी सोचा ही नहीं था, ना मेरे साथ कभी ऐसा हुआ, क्योंकि मैं खुद इधर से देने वाला इंसान था, मगर ऐसे हालात ने मुझे मजबूर कर दिया कि आज मेरे लिए दस रुपये दस लाख के बराबर है। मैं बोलता हूँ कहाँ से आए, कहीं से आए, चले सिस्टम, मगर नहीं आता है, क्योंकि बहुत बुरी कंडीशन में किसी का सहारा नहीं मुझे, अपने रिश्तेदारों का भी किसी का सहारा नहीं, ना मैंने लिया ना मैंने मांगा, क्योंकि मेरे को आती ऐसी थी नहीं, मगर अभी बहुत मजबूर हो चुका हूँ मैं अपनी लाइफ से। परसों मेरे को रात को डेढ़ बजे यहाँ से रेफर डोडा के लिए किया गया, जिसमें मेरे को मतलब लैट्रिन पेशाब तक मेरे को बीच में हो गया था। डॉक्टरों को पता था, डॉक्टर ने जवाब दे दिया था यहाँ पे कि दो घंटे के अंदर इसका डायलिसिस करवा लो। तब भी चलो वहाँ पे अपना एक लड़का था बेचारा, रात को आके उसने डायलिसिस किया, तो ऊपर वाले की बदौलत में थोड़ा फिर गया, नहीं तो मेरा कोई, मैं सोचता हूँ हर टाइम कि मेरा कोई भरोसा नहीं है, कब क्या हो जाए किधर कोई पता नहीं। वाइफ को भी यही टेंशन रहती है कि गया है पता नहीं कहाँ क्या होगा, आएगा नहीं आएगा, क्योंकि कुछ अजीब सी ज़िंदगी कुछ मशक्क़तों से घिर गई है ऐसे ना, एकदम जैसे कांटों के बिस्तर के ऊपर चलना है, कांटों के ऊपर चलना है, नंगे पाँव चल रहा हूँ, बस ऐसा लग रहा है मुझे, क्योंकि कुछ ज़िंदगी में सोच नहीं पा रहा हूँ कि आगे मैं क्या करूँ, मेरा फ्यूचर क्या होगा, क्योंकि मैं खुद अच्छा खासा बिजनेसमैन था, खुद दुकानें करता था, बाहर भी मैंने काम किया, हर लोगों के साथ, अच्छे अच्छे लोगों के साथ डील थी, मगर सारा मेरा सिस्टम एकदम ख़राब हो गया किडनियों की वजह से। ना मैंने कभी नशा किया, दारू भी नहीं पिया, अब साल हो गया मेरे को इससे बीमारी से जूझते हुए।
ये कब से शुरू हुआ है? कब से साल हो गया।
हाँ जी, और नशा भी मैंने कभी नहीं किया है। कोई और बोले कि नशा किया, नशा भी नहीं किया, उसके बावजूद भी मेरे को ऊपर वाले ने सज़ा दी, क्यों दी मुझे ये खुद नहीं पता लग रहा है कि ऐसा मेरे साथ क्यों हो रहा है। अब ऊपर वाला ही जाने क्या होगा आगे।
पवन जी, आपको सलाम है हमारी तरफ से। आज भी आज आप हिम्मत नहीं हार रहे हैं, आज भी आप ऑटो चला के जो है घर जो है चला रहे हैं। कितना कैसा महसूस होता है जब किसी को मांगा नहीं, खुद के दम पे आप आज भी चाहते हैं आप करें और क्या कहना चाहेंगे आप?
आज भी मैं कर रहा हूँ, क्या करूँगा, करना तो है ही है ना, नहीं करूँगा तो कैसे चलेगा घर का सर्कल।
डॉक्टर्स ने तो रेस्ट दिया होगा ना बिल्कुल।
हाँ, डॉक्टर तो बोलते हैं कि आराम करो, रेस्ट करो।
हम्म।
वो तो कई दफ़ा बेचारे डायलिसिस वाले मेरे इतने अच्छे हैं, वो कई दफ़ा बोलते हैं कि आप, वो भी बोलते हैं कई दफ़ा यार आप गाड़ी लेकर आते हो, अकेले आते हो, क्यों आते हो? दो दो बंदे रोज़ रोज़ नहीं जा सकते, अफोर्ड नहीं हो सकता, इतना किराया खर्चा लगता है, बच्चों को लेके जाओ फिर बच्चे भी खर्चा करवा देते हैं, कहाँ से करेगा आदमी। इसलिए मैं अकेले ही डायलिसिस के लिए चला जाता हूँ कई दफ़ा। मैं बोलता हूँ चलो रहने तो मैं अकेले ही होके आता हूँ, क्यों खर्चा बहुत होता है, इतनी इनकम नहीं है जितना खर्चा है। तो दिन रात ऑटो चलाकर भी बड़ी मुश्किल से अपना मतलब सर्कल चल चला रहा हूँ, धक्के धुक्के से चला रहा हूँ कि यही सोचता हूँ कि जब तक मैं हूँ तो तब तक मेरे बीवी बच्चों को ये ना लगे कि हमें कुछ नहीं है। जब नहीं रहूँगा तो फिर वो ऊपर वाला देखे क्या होना है पीछे, वो मुझे कोई पता नहीं। जब तक हूँ तब तक मैं सोचता हूँ तब तक मुझे करना है, क्योंकि नहीं करूँगा तो क्या कर करूँ भी क्या, किससे मांगूँ।
सब बेहतर होगा। कहाँ पे आपकी शॉप थी, बोलेंगे उसके बारे में?
बाज़ार में मेरी दुकान थी, एक दुर्गा सूट शॉप थी, एक ट्राइकॉन कॉस्मेटिक थी, अच्छी खासी दुकान थी। दुकान किराए पे ली, उसने मेरे को धोखा दिया, किराए पे लेकर लॉकडाउन से पहले दुकान को उसको मैंने पचास हज़ार एडवांस दिया, खर्चा लगवाया दुकान के ऊपर। लॉकडाउन में किराया लेता रहा मेरे से, उसके बाद बोलने लगा मेरे को गाय मर गई, मेरी दुकान खाली कर दो। उसमें मेरा पाँच छः लाख रुपए जो था वो मेरा डूब गया। कुछ बैंक की लिमिट थी, कुछ लोन था, वो भी डूब गया, वो भी कर्जा चढ़ा, वो भी मैंने बम्बई जाके काम किया, वहाँ से ख़त्म किया। अभी मुझे शायद पीएनबी पीएनबी बैंक का थोड़ा सा देना है, तो चलो उन्होंने टाइम दिया हुआ।
हम्म।
बाकी मैंने जितना जो था बम्बई जाके काम ख़त्म किया, और बम्बई मेरे को ये रात दिन मेहनत करने के बावजूद शायद वहीं से मेरे को किडनी प्रॉब्लम पड़ गई, क्योंकि वहाँ पे रात दिन मैंने काम किया कर्जे की टेंशन की वजह से कि कर्जा था कहाँ से दूंगा, तो मैंने वहाँ से ख़त्म किया। तो उधर से मेरे को किडनी प्रॉब्लम हो गई साल एक में, कोई समझ ही नहीं आई क्या हुआ क्या नहीं। अच्छी खासी सेहत थी, खुद बिजनेस करता था, कटरा में भी बिजनेस किया मैंने, अच्छे काम किए मैंने, मगर नहीं किस्मत ने साथ दिया।
इलाज कहाँ कहाँ पे करवाया आपने?
इलाज मैंने चंडीगढ़ में भी रहा, लुधियाना में भी रहा, फिर बख्शी नगर में भी रहा, सुपर स्पेशलिस्ट में, अभी जो सुपर स्पेशलिस्ट में मेरा इलाज वहीं से चल रहा है। तो डायलिसिस कराने के लिए मुझे डोडा हफ्ते में तीन दफ़ा जाना पड़ता है, क्योंकि अगर मैं जम्मू रहता डायलिसिस कराने के लिए तो जम्मू मेरे को रूम का किराया भी पड़ना था और भी खर्चा कहाँ से देना था। इसीलिए अपना घर में आया कि चलो यहाँ पे किराया तो बचेगा, डायलिसिस ही करवाना, चलो किराए से तो एक साइड से तो नज़ाकत मिलेगी, तो इसीलिए मैं घर को वापस आया।
गोल्डन कार्ड यूज़ करते हैं उस पर फ़ायदा।
गोल्डन कार्ड, हाँ गोल्डन कार्ड पे मेरे को डायलिसिस की किट जो फ्री मिलती है, बाकी और दवाइयों का खर्चा, इंजेक्शन का, अगर एडमिट रहेंगे तो एडमिट के टाइम पे हमें दे देते हैं वो सारा कुछ, एडमिट नहीं रहेंगे तो बाकी दवाइयाँ लेनी है जो, और जो इंजेक्शन लगने, कुछ भी लगना है वो सब अपना है, किराया आने जाने को सब अपना ही लगता है।
क्या कहेंगे आज आप?
और क्या कहूँ मैं, खुद कहने के लिए कुछ नहीं है तो बचा ही नहीं है कुछ। दिल में कुछ ऐसे सुना भी नहीं सकते किसी को, वही बात आ गई, ना रो सकते ना हंस सकते हैं, ना हंसने में ना जीने में ना मरने में, बस ऐसे ज़िंदगी कुछ अजीब सी हो गई है। रात दिन बस सोच में रहता हूँ कि क्या होगा, अभी क्या होगा, कल क्या होगा, मेरे बच्चे छोटे छोटे उनका क्या होगा, बस यही टेंशन में रहता हूँ।
हम्म। अरे अरे सब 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 ठीक होगा, आप रोए मत, रोए मत, आप रोए मत, सब ठीक।
बहुत शौक से शादी की थी, अच्छे सिस्टम से, अच्छा खासा बिजनेस था मेरा, सब कुछ था, सारा कुछ डूब गया, ख़त्म हो गया। फिर भी हिम्मत नहीं हार रहा हूँ, फिर भी चला रहा हूँ, सर्कल चले मेरा, बाकी कोई अपना नहीं है, भाई बहन कोई किसी का नहीं होता, कोई किसी का साथ नहीं देता। ये चलो ये भाई हैं अपने, इन्होंने थोड़ी इतनी हेल्प की, चलो ये आगे फिर अपनी किस्मत है कि ये कर रहे हैं, इन्होंने किया भी, मेरे बच्चे के स्कूल का भी इन्होंने सोचा, उसके बारे में भी, और मैं क्या बोल सकता हूँ।
अरे ऊपर वाला है, ऊपर वाला है, सबकी वो सोचता है, सबका वो निज़ाम जो है उसका
हाँ, किसी को बोल भी नहीं सकता हूँ। मार्केट में चलता हूँ तो कई लोग सोचते हैं ऑटो चला रहा है, इसके पास पैसा होगा, ये घूम रहा है, इसके पास है। और मैं जानता हूँ, मेरा दिल जानता है कि मैं कैसे अपने सर्कल को चला रहा हूँ, कैसे अपनी गाड़ी दिन ब दिन दौड़ा रहा हूँ, वो मैं ही जानता हूँ और मेरा दिल जानता है।
समझ सकते हैं। जी हाँ नाजरीन, ये जो इस तरह के लोग जो सफ़ेद पोश इंसान हम इन्हें कह सकते हैं, जो कभी किसी को मांग भी नहीं सकते हैं और अपनी जो है गर्दन ऊंची करके जो है मेहनत और मुशक्क़त करके अपना घर चलाते हैं, लेकिन जब मजबूर इंसान होता है उसके बाद ही आंसू आते हैं और उसके बाद ही जो है लोगों की ज़रूरत पड़ती है। और हमें पूरी उम्मीद है कि लोग बढ़ चढ़ के इनकी मदद करेंगे, इनकी हेल्प करेंगे, सामने आएंगे, इनके घर आएंगे और अकाउंट नंबर इनका हम शेयर करेंगे ज़रूर, आप उसके थ्रू भी इनकी हेल्प कर सकते हैं, डोनेशन दे सकते हैं आप, ताकि ये जो है अपना इलाज करवा सके आराम से और ये अपनी ज़िंदगी जो है वो जी सके और जो परिवार को जो है वो पाल सके। और इनकी हिम्मत की फिर से हम दाद देते हैं कि इन्होंने जो है हिम्मत नहीं हारी और आज भी इन्होंने इलेक्ट्रिक ऑटो एक लिया है, वो चला रहे हैं और उसी तरह जो है उससे जो है घर का ख़र्चा जो है निकाल रहे हैं। पवन जी आप टेंशन ना करें, ऊपर वाला ज़रूर साथ देगा और सब ठीक होगा। फ़िलहाल मेरे साथ कुछ मकामी लोग भी हैं जिन्होंने हमें बुलाया और दर्द थी इनकी और इन्हीं से पूछेंगे। सर क्या नाम है आपका?
मेरा नाम सर योगिंदर राजदान, मैं जीन बाग भद्रवाह में रहता हूँ।
जी।
तो मैं सर मैं सर जानता था जब इनकी दुकानें दो बाज़ार में थी, तो तब से मेरा आना जाना कई बार हाई हेलो होता था।
क्या कहेंगे आप, कब से जानते हैं इन्हें आप?
तो पीछे मैंने इनको देखा कि इनकी सेहत अभी तो ये मेरे ख्याल चार गुना नीचे हो गई है। तो मैंने कहा एकदम, मैंने कहा इसको पूछा, मैंने कहा क्या प्रॉब्लम है, हुआ क्या? तो इन्होंने जब अपनी स्टोरी सुनाई तो सिवा रोने के मेरे पास कुछ नहीं था।
तो सबसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, जितना आप कर सकते हो। आदमी अपने लिए नहीं जीता कि, किसी और दूसरे के लिए भी जीना चाहिए उसे। तो हाथ जोड़ के सबसे विनती है, अगर आप कुछ कर सकते हो तो इस भाई के लिए कीजिए। इतना ही मैं बोल सकता हूँ, बाकी तो
क्योंकि जो इंसान जो है गर्दन ऊपर रख के चलता है और अपने उसमें चलता है।
हाँ हाँ। सबसे बड़ी बात है ना कि इस आदमी की हिम्मत देख के कि जो एक बंदा सुबह छः बजे यहाँ से डोडा मेटाडोर में जाता है, डायलिसिस होता है और शाम को चार बजे में भी ये वापस आता है।
हिम्मत, बिल्कुल।
उसके बाद ये बंदा कोशिश करता है कि मैं ऑटो चलाऊं और अपना घर चलाऊं। किसी के सामने मैंने इसको हाथ फैलाते हुए नहीं देखा है।
फैलाते हुए देखा, बिल्कुल।
तो सबसे बड़ा वो है, इसमें कोई धर्म कोई कुछ ऐसा कुछ नहीं है।
ये बड़ी बात, ये बहुत बड़ी बात।
ये एक इंसानियत के नाते मैं मेरी रिक्वेस्ट है सबसे, अगर इसकी किसी भी तरीके से आप हेल्प कर सकते हो, फाइनेंशियली, इमोशनली, जिस तरीके से आप कर सकते हो, तो हाथ जोड़ के सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ सब आपके हाथ में है, इसका भविष्य, इसके बच्चों का भविष्य। बाकी डायलिसिस से कौन बाहर निकला ये तो सबको पता है।
बिल्कुल।
तो चलो एटलीस्ट इसका परिवार सिक्योर हो जाए, बस यही रिक्वेस्ट है और क्या सर।
आप कहाँ रहते हैं, क्या नाम है?
जी अबरार साहब, मेरा नाम धीरज शर्मा है।
जी, थोड़ा आगे आए।
सबसे पहले तो मैं सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप यहाँ पे आए, ठीक है। हमने आपको जब बुलाया तो आप इतने शॉर्ट नोटिस में यहाँ पे आए। देखिए, जो Pawan Sharma है, इनको हम बचपन से जानते हैं, शायद हम हम उम्र ही हैं। तो उसके बाद ये ये जब यहाँ से चले गए तो इन्होंने अपना कहीं भी काम शाम शुरू किया, तो उसके बाद यहाँ पे आए तो उन्होंने अच्छा एक बिज़नेस सेटअप कर लिया था। तो हमें बड़ी खुशी थी कि ये एक अच्छा काम कर रहे हैं। लेकिन कहते हैं ना कि ऊपर वाले ने क्या लिखा है, क्या सोचा है, तो वो वही जानता है, ठीक है। अभी मैं आपको बताता हूँ कि इतनी बड़ी इंसान को मालूम है कि मेरे से इतनी बड़ी ट्रेजिडी हो चुकी है, होनी नहीं हो चुकी है, ठीक है, लेकिन तब भी उन इंसान के हौसले बुलंद हैं।
बिल्कुल।
वो मेहनत कर रहा है, चोरी नहीं कर रहा, ठीक है। इसका चार साल का बेटा है और एक डेढ़ साल की बेटी है। इनके घर में कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है, कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है। तो अभी इसने हिम्मत ये वगैरह करके तो एक ऑटो ले लिया था, इलेक्ट्रिक ऑटो, वो भी ये खुद चला रहा है। तो सबसे बड़ी बात है कि इंसानियत के नाते मैं हर इंसान जो इस वीडियो को देखेगा, प्लीज़ इसको शेयर कीजिए और इसको मतलब कहते हैं कि यथाशक्ति तथा दान, जितनी जिसकी हिम्मत है वो उतना इसमें कंट्रीब्यूट कीजिए।
बिल्कुल।
ये अबरार साहब इसमें अकाउंट नंबर शेयर करेंगे ताकि इनका कुछ तो हो, ठीक है।
बिल्कुल। ज़रूर।
इनकी जान तो ऊपर वाला बचा सकता है, लेकिन कम से कम जो इनका जो परिवार है, जो इनके अब जो पीछे जो रहते हैं, बच्चे हैं, बीवी है, जो कम से कम उनका तो सर्वाइवल हो।
बिल्कुल।
तो इसलिए मैं फिर एक बार सबसे ये हाथ जोड़ के मतलब सबसे ये करता हूँ निवेदन कि इनकी जैसे हो सके वैसे इनकी मदद कीजिए, ठीक है।
चलिए, बहुत शुक्रिया। फ़िलहाल हमें उम्मीद है कि लोग जो है सामने आएंगे और ये इनके जितनी भी फाइल्स वगैरह हैं ये मेरे हाथ में है, ये देख सकते हैं आप, ये सब इनकी फाइल्स है और ये इनका अकाउंट नंबर है। हम डिस्प्ले करेंगे स्क्रीन पे और आप जो है सामने आए और इनकी हेल्प जो है वो करें। फ़िलहाल इससे ज़्यादा हम कुछ नहीं कह सकते हैं और वीडियो को शेयर ज़रूर करें। आप अगर डोनेट नहीं कर सकते, आप हेल्प नहीं कर सकते, लेकिन आप शेयर ज़रूर कर सकते हैं और आगे वीडियो को पहुंचा सकते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पवन जी की हेल्प करें और पवन जी जो है खुशी खुशी रहें। देखते रहें the Chenab Times. मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम।